Hey everyone, welcome to my YouTube channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ butterscotch cake, जो बहुत ही टेस्टी है। इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले हल्का गुनगुना दूध लिया है। एक गिलास दूध मैंने यहाँ पे लिया है। साथ ही में मैंने इसमें विनेगर का यूज़ किया है। आप चाहे तो लेमन का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये एक चम्मच विनेगर लिया है, जो मैं इसमें डाल के इसे मिलाऊंगी। मिलाने के बाद मैं इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख दूंगी। 10 मिनट अब हो गए हैं। अब मैं इसे हटाऊंगी और इसे फिर से मैं मिलाऊंगी। मिलाने के बाद मैंने एक छन्नी लिया है, वहाँ पे एक कटोरी मैदा लिया है। मैंने यहाँ पे पूरे दो कटोरी मैदे लिया है। आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक के जी का cake बनाया है, इसलिए मैंने दो कटोरी मैदा का यूज़ किया है। ये देखिए, मैंने छन्नी से इसे छान लिया है। उसके बाद फिर से एक कटोरी मैंने रखी हुई थी, वो भी मैंने इसमें रख लिया है। एक कटोरी धीरे धीरे करके इसे भी छान लेंगे। आप इस तरह से घर में भी butterscotch cake बना सकते हैं, या फिर किसी भी स्पेशल ओकेज़न पर या किसी के बर्थडे पर। ऐसे भी क्रिसमस आ रही है, आप क्रिसमस पे भी इसे ट्राई कर सकते हैं। क्रिसमस के बाद न्यू ईयर भी आ रही है, आप किसी भी कभी भी बना सकते हैं इसे। बहुत ही जल्दी बन जाती है और ये घर की बनी अच्छी बनती है। और इसे मैंने वहाँ मैदे डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। मिलाने के बाद अगर इसमें थोड़ा सा दूध कम मिले, कम लगे तो इसमें बीच बीच में दूध थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छे से मिक्स करें। ये देखिए, मैंने बीच बीच में थोड़ा थोड़ा दूध भी डाला है और फिर से मिक्स किया है। ये जितना ज़्यादा इसे फेंटेंगे ये उतनी ही ज़्यादा अच्छी बनेगी और फ्लॉपी बनेगी। उसके बाद मैंने यहाँ रिफाइन ऑयल का यूज़ किया है। आप इसमें कोई सरसों तेल का यूज़ ना करें, घी का भी यूज़ कर सकते हैं। स्मेल वाली तेल का यूज़ आप ना ही करें तो बेहतर होगी, इससे अच्छी बनेगी। मैंने यहाँ पे रिफाइन ऑयल डाल दिया है, कम से कम पाँच छः चम्मच डाली हूँ, इससे अच्छी बनती है। उसके बाद फिर से मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है। फेंटने के बाद आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने इसमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर क्यों नहीं डाला है। मैं डालूँगी बट उसे लास्ट में। यहाँ पे मैंने ये पीसी चीनी का यूज किया है। पीसी चीनी का यूज करने से ये अच्छे से घुल जाती है और टेस्टी बनती है। मैंने पीसी चीनी डाल के इसमें अच्छे से फिर से फेंट लूँगी इसे।
ये देखिए इसका कंसिस्टेंसी कितने ठीक बनी है, परफेक्ट हमें ऐसे ही चाहिए। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें। अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। उसके बाद मैंने यहाँ पे फूड कलर डाला है। आप चाहे तो बटर स्कॉच एसेंस भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं थी तो मैंने यहाँ पे फूड कलर डाल दी है येलो कलर, क्योंकि बटर स्कॉच का भी कलर येलो ही होती है, इसलिए मैंने यहाँ पे येलो कलर का यूज किया है। ये देखिए, ये देखने में एकदम बटर स्कॉच की तरह ही लग रही है। एक आप cake टिन ले लीजिए, मेरे पास नहीं थे तो मैंने यहाँ पे लंच बॉक्स बड़ा वाला ले लिया है। ये स्टील के है, आप चाहे तो कोई भी बर्तन ले सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे तेल रिफाइंड ऑयल लगाकर इसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप चाहे तो इसमें बटर पेपर का भी यूज कर सकते हैं, मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने तेल लगाकर इसमें थोड़े से मैदे छींट कर मैं चारों तरफ से इसे फैला लूँगी। के पास बटर पेपर ना हो तो घबराए नहीं, आप इस तरह से भी बना सकते हैं, ये आसानी से निकल जाती है cake हमारा। उसके बाद मैंने ये जो बना के, अब मैं यहाँ पे एक चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चम्मच मैंने बेकिंग सोडा यहाँ डाल दिया है और उसे अच्छी तरह फिर से मिला लूँगी मैं। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो चुकी है। फिर भी मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। आप इस तरीके से बनाइएगा तो बहुत ही अच्छे, बहुत ही टेस्टी cake हमारा बनकर तैयार होगा और बिना आइसिंग के भी ये बहुत अच्छी लगेगी खाने में। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद ये हो चुकी है। अब मैंने जो cake टिन में ये जो मैदे लगा के रखे हैं उसमें ये घोल डाल दूँगी और इसे अच्छे से टिप करूँगी। मैंने एक तरफ कढ़ाई पहले से ही चढ़ाकर उसे गैस कर, गैस ऑन करके मैंने गरम कर लिया है कढ़ाई का और इसे अच्छे से टिप करें ताकि ये पूरे में अच्छे से फैल जाए। ये देखिए, मैंने कढ़ाई एक पहले से ही ले रखी थी और गर्म होने के लिए रख दिया था। ये गर्म हो चुकी है। उसके बाद मैंने ये cake टिन को रख दिया है और इसे अच्छी तरह से कवर कर दिया है। आप इसे ओवन में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कढ़ाई में ही बनाया है। आधी मिनट के लिए मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्लो कर दूँगी। इसे 35 मिनट, 30 से 35 मिनट लगती है बनके तैयार होने के लिए। और ये मैंने घर का ही मलाई लिया है, इसे मैं अच्छे तरह से अब इसे अच्छे तरह से व्हिप करना शुरू कर देंगे और इसे व्हिप करेंगे जब तक ये अच्छे तरह से आइसिंग कर ले रेडी ना हो जाए। ये देखिए, ये अच्छी तरह से हो रही है। और यहाँ पे मैंने फ्रिज से ही निकाल कर लिया है। मैंने इसमें थोड़ा सा चीनी भी डाल के मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। ये देखिए, ये फ्लफी हो रही है धीरे धीरे। यहाँ पे लाइट कट गई थी, इस वजह से मैं बीच में इसे नहीं दिखा पाऊँगी। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर डाल दिया है और मैंने चीनी भी, पिसी हुई चीनी मैंने डाल दिया है। और इसके बाद तो लाइट कट गई थी, इस कारण मैंने यहाँ पे नहीं दिखाया। ये देखिए, ये बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए, एकदम परफेक्ट बनी है। उसके बाद ये cake का हमारा हालत भी देख सकते हैं। ये बहुत ही फ्लॉपी और बहुत ही अच्छी बनी थी, लेकिन ये ओवर हो चुकी थी, इस वजह से मैंने इस, इसे बीच में ही थोड़ा सा निकाल दिया था कटोरी में दूसरे बर्तन में, क्योंकि ये गिरने लग जाती, इसलिए मैंने निकाल के रख लिया था। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है कैरेमल बनाने के लिए। उसके बाद मैंने कढ़ाई में चीनी डाल दिया है। एक कटोरी चीनी डाल के मैं इसे अच्छे से फ्राई करूँगी। ये हमारी चीनी मेल्ट होना शुरू हो गई है। इसे अच्छी तरह से मेल्ट होने देंगे जब तक ये पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। कैरमल बनाना बहुत ही इजी है, आप घर पे आसानी से बना सकते हैं और ये ऐसे भी खा सकते हैं तो बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे ज़रूर बनाएं और बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा ही पसंद आती है। ये देखिए, हमारा कैरमल बन के रेडी हो गई है। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच बटर लिया है, ये सैल्टेड बटर है, मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे फिर से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दूध का भी यूज़ किया है। आप चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। ये देखिए, ये अब बन के रेडी हो चुका है, परफेक्ट बनी है जैसे हमें चाहिए थी, सेम भी वैसे ही बन के तैयार हो चुकी है। अब इसे हम अलग हटा लेंगे एक बर्तन में। ये देखिए कितनी टेस्टी बनी है। फिर से मैं कढ़ाई चढ़ाऊंगी। कढ़ाई में मैंने चीनी, एक कटोरी चीनी मैंने फिर से डाल दिया है। चीनी डालने के बाद इसे थोड़े से चलाएंगे। ये जब तक मेल्ट ना हो जाए इसे चलाते हुए रहेंगे। जैसे मैंने कैरेमल बनाया था सेम वैसे ही मुझे इसे भी बनाना है।
इसे हमें Praline बनाना है, जो बटर स्कॉच पे, बटर स्कॉच में ज़रूर रहता है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। मैंने यहाँ पे काजू और पिस्ता बादाम ले लिया है, थोड़ा सा क्रश करके मैंने ऐसे ही सूखा इसे फ्राई कर लिया था। उसके बाद मैंने इस चीनी में इसे डाल दिया है अच्छे से। मैंने यहाँ पे चीनी ज़्यादा नहीं डाले थे। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बटर का यूज़ किया है। बटर रखने के बाद मैं इसे अच्छे से मिलाऊंगी। मिलाने के बाद मैं एक बर्तन में तेल पहले से ही लगा के रख लिया था। उसके बाद मैं ये जो कढ़ाई में जो बना के रखे थे Praline, मैं उसे निकाल दूंगी और उसे क्रश कर लूँगी अच्छे से। ये cake देखिए हमारी कितनी परफेक्ट बनी है। मैंने इसके बीच में ही निकाल लिया था क्योंकि ये गिरने लगी थी, हमारा cake टिन छोटा पड़ गया था और मैंने इसमें ज़्यादा डाल दिया था। ये देखिए कितना ही, कितनी अच्छी बनी है हमारी, जली बिल्कुल भी नहीं है और ये अंदर से बहुत ही फ्लॉपी बनी है, बहुत ही टेस्टी। इसे ऊपर का भाग मैंने कट कर दिया है। कट करने से ये होता है कि इसमें जो मैं डालूँगी वो अच्छे से बराबर शेप में आ जाएगी। ये देखिए ये कितनी अच्छी बनी है। मैंने दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा ऊपर से हटा लूँगी, ऊपर वाली परत और नीचे वाली परत। और उसके बाद मैंने बीच से इसे कट कर लिया है। आप चाहे तो इसे तीन भाग में भी काट सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे दो भाग में ही काटे हैं। यहाँ पे मैंने एक स्केल लिया है, उसी के सहारे मैं यहाँ काट रही हूँ। इससे एकदम परफेक्ट करती है बराबर में। ये देखिए मैंने काट के अलग रख ली है, कितनी अच्छी बनी है। वाह, हमारी butterscotch cake बहुत ही टेस्टी बनेगी। आप लोग ऐसे ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी वीडियो को आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, इसलिए सब्सक्राइब और लाइक तो ज़रूर ही करें। ये देखिए ये चिक्की बन के रेडी हो गई है, जिसे हम बटर स्कॉच Praline भी बना बोलते हैं। इसे मैं अच्छी तरह से एक इसे कूच कर मैं छोटा-छोटा पीस बना लूँगी। ये देखिए ये बनकर एकदम परफेक्ट बनी है। अब मैंने एक ये देखिए मैंने चीनी और पानी का घोल बना लिया है और इसे बीच में मॉइस्चराइज़ के लिए मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा डाल दिया है। अब ज़्यादा ना डालें। ये देखिए मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा यूज़ कर लिया, छोटा चम्मच था इस वजह से। ये देखिए हमारी जो व्हिपिंग क्रीम है उसे मैं इसे इस परत पे लगा दूँगी। ये पिछल रही थी तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि थोड़ा सा क्रीम नीचे लगा दिया, उसके बाद से ऐसे नहीं इधर उधर पिछल रही थी। मैंने यहाँ पे एक cake था मेरे पास, उसी पे मैंने cake वाला जो था वही पे मैंने इसे सजाया है, जिससे लगे कि ये सचमुच रेडीमेड cake ही है। और हाँ, ऐसे बनाने से किसी को पता नहीं चला कि ये घर का cake बना है। ये लग रही थी कि मार्केट का ही cake बना है। आप लोग को विश्वास नहीं हो तो आप लोग ज़रूर इसे लास्ट तक देखकर समझ जाएंगे। मेरे घर में तो ये किसी को पता ही नहीं था कि ये मार्केट का cake नहीं है, ये घर का cake है। ये देखिए उसके बाद मैंने सॉस को भी डाल दिया है। सॉस डालने के बाद मैंने यहाँ पे जो चिक्की बना के रखी थी उसे भी मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा फिर से क्रीम डाल दिया है।
अपने आप ही और ये देखिए।
ये अच्छे से मिल गई है। अब मैं इस पर दूसरी लेयर डालूंगी और जैसे पहले बनाई थी मैंने सेम वैसे ही दूसरी भी बना लिया है। मैंने पहले यहाँ इसमें चीनी डाल दिया है, चीनी का घोल जिसे मैंने चीनी सिरप, शुगर सिरप जो बनाया था वो डाल दिया है। उसके बाद क्रीम डाल के मैंने कैरेमल डाल दूँगी। उसके बाद मैं फिर Praline डाल दूँगी। ये देखिए ये कितने अच्छे से बन रही है।
उसके बाद मैं एक मेरे पास नहीं थी तो मैंने इसमें क्या सिरिंज था निडल जिसे मैंने कैरमल को डाल के, Caramel sauce को डाल के उसे गोल गोल करके एक लकड़ी के सहारे मैंने ऐसे जैसे आप देख रहे हैं वैसे ही मैंने बना लिया है। ये देखिए, और साइड साइड से मैंने थोड़ा थोड़ा डाल दिया है वो ताकि वो नीचे से लाइनिंग वाई आ जाए और देखने में अच्छी बने।
ये है घर के जुगाड़ू चीज़ों से बनने वाली cake. मैंने यहाँ पे cake का कोई भी चीज़ बाहर से नहीं किया है, मैंने सारे चीज़ घर पे ही बनाया है। ये मैंने नोज़ल भी घर पे ही बनाया है। आप चाहे तो नोज़ल बनाना सीख सकते हैं, मेरे चैनल पे है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद मैंने इसे साइड साइड से बनाया है। मैंने फर्स्ट बार बनाई थी इसलिए मुझे अच्छे से नहीं बन पाई, फिर भी अच्छी बनी है। डिज़ाइन नहीं बन पाई लेकिन खाने में तो वैसे ही लगेगी। ये देखिए, मैंने कोशिश की थी पर अच्छी बनी। ये देखिए, ये हो गई है और मैंने बीच में नीचे से भी इसे ऐसे ही बना लिया है। ये देखिए, कहीं से भी लग रही है कि ये मार्केट की cake नहीं है।
जाना है पापा कहती फरमाइश उनकर एक गो कटकल रहतौ न रे लहसुन के पत्ता ललखिन सुन ले आ कहलथिन ना कि एकरा भूजिहे न कच्चे लहसुन के पत्ता आ कच्चा मिर्चाई कतर के आ सीधे ऐसे सौंप दिहे सौंसे भर के बना मसाला कुछो ना त खाली ओहे पत्ता।
ये देखिए कितने अच्छे से बन के रेडी हो गई है। उसके बाद मैंने जो Praline बना के रखी थी उसे मैं चारों तरफ से इसे चिपका लूँगी। ये देखिए इसे कैसे चिपकानी है, आप भी इसी तरीके से बना लें। आप चाहे तो कोई भी डिज़ाइन अपने मन से बना सकते हैं। ये मुझे इजी लगी इसलिए मैंने इसे बनाया है और ये मुझे देखने में भी अच्छी लग रही थी क्योंकि बटर स्कॉच का डिज़ाइन ऐसा ही होता है। आप चाहे तो ऊपर से भी बीच में डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो किटकैट चॉकलेट लिया है, आप चाहे तो कोई भी डिज़ाइन के लिए आप कुछ भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने हैप्पी बर्थडे का ये लगा दिया है टैग और एक पीछे लगा रही थी लेकिन ये नहीं एडजस्ट कर पाई इसलिए मैंने हटा दिया है। उसके बाद ये जो चिक्कियाँ रखी थी मैं थोड़ा से Praline वो बीच में डाल दूँगी। अब देखिए ये फाइनल लुक कितनी अच्छी बनी है और कितनी टेस्टी। ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। ये butterscotch cake मैंने ये अपने हस्बैंड के बर्थडे पर बनाया था। आप किसके लिए बना रहे हैं वो ज़रूर कमेंट करें।